दोस्तों अगर आप एक परफेक्ट तरीके से अकाउंटेंट बनना चाहते हो तो आपको टैली या बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर के साथ साथ माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का बेसिक नॉलेज होना भी बहुत ही ज़रूरी है। क्योंकि दोस्तों कुछ एक ऐसे व्यापारी भी होते हैं जिनके पास में कोई अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर नहीं होता, हालांकि वो छोटे व्यापारी होते हैं, उनके पास जीएसटी का रजिस्ट्रेशन भी नहीं आली होता, हालांकि वो अपनी प्रॉपरली बुक्स मेंटेन नहीं करते, लेकिन फिर भी वो अपने कस्टमर्स है, अपने पार्टीज है, जो उनके सप्लायर्स होते हैं, उनके लेजर्स वो जरूर मेंटेन करते हैं हिसाब किताब को प्रॉपरली रखने के लिए। तो दोस्तों अगर आपको भी ऐसा कोई छोटे बिजनेस की अकाउंटिंग मेंटेन करनी पड़े, अगर वो व्यापारी किसी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहता तो आप बिल्कुल सिंपल उनका एक्सेल में भी अकाउंटिंग वर्क मेंटेन कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं ये सारी बातें आज हम इस वीडियो में प्रैक्टिकली सीखने वाले हैं। तो दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का नॉलेज आपको केवल अकाउंटिंग पर्पज से नहीं बल्कि और बहुत सारी ऐसी कंपनियां होती हैं जहां पर माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का वर्क है जो हंड्रेड परसेंट वर्क किया जाता है उसमें। दोस्तों अगर आप एक नए अकाउंटेंट हो, नए कंप्यूटर ऑपरेटर हो, तो आज की इस वीडियो को आपको एंड तक कंप्लीट जरूर देखना चाहिए, क्योंकि आज की इस वीडियो में ये सारी बातें हम प्रैक्टिकल तरीके से सीखने वाली है भी हम एक्सेल में किस तरीके से फॉर्मूले यूज करते हैं, जो मैनुअल लेजर का जो फॉर्मेट होता है, इस तरीके का फॉर्मेट जो होता है उसे हम एक्सेल के इस तरीके के फॉर्मेट में किस तरीके से यूज करते हैं, किस तरीके से हम उसमें फॉर्मूला लगा के उसको fully automatic as a software की तरह इसको यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर भी जरूर कर देना। अगर दोस्तों आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी आप जरूर ऑन कर लेना। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel smart accounting RSNR पे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों जब हम कोई अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं, जैसे हम कोई टैली सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं या बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं या इसके अलावा और भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर हो सकते हैं, तो उस अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में जैसे जैसे हम वाउचर की एंट्रियां पोस्ट करते जाते हैं तो वैसे वैसे उस पार्टियों के जो लेजर है वो ऑटोमेटिकली मेंटेन होते रहते हैं। हम जैसे किसी भी पार्टी का अगर हमें लेजर स्टेटमेंट देखना हो तो हमें ये जो स्टेटमेंट है ये हर कोई अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर इस तरीके से ऑटोमेटिकली तैयार करके दे देता है। हमें केवल अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में वाउचर की एंट्रियां ही पोस्ट करनी होती है। जैसे हमने किसी कस्टमर को सेल किया तो सेल का वाउचर, अगर कस्टमर ने हमारे को कोई पेमेंट दी है तो उसकी रिसिप्ट वाउचर में एंट्री, केवल हमें एंट्रियां पोस्ट करनी होती है और बाकी का जो वर्किंग है वो अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिकली तैयार करते रहते हैं। लेकिन दोस्तों कुछ एक ऐसे छोटे व्यापारी होते हैं जिनकी जो टर्नओवर कोई साल की ज़्यादा नहीं होती, केवल बीस या पच्चीस या तीस लाख तक ही होती है, लेकिन वो व्यापारी लोग अपनी प्रॉपरली बुक्स को तो नहीं मेंटेन करते, क्योंकि न तो उनको कोई रिटर्न भरने की जरूरत होती है न अदर कोई रिकॉर्ड उनको देना होता है। उन्होंने केवल एक मैनुअली लेजर उन्होंने अपने बुक्स बिजनेस में लगाया होता है केवल अपने कस्टमर का हिसाब किताब रखने के लिए, क्योंकि दोस्तों जहाँ पर बिजनेस होगा तो वहाँ पे उधार का लेन देन भी चलता रहता है। तो उनको सेल परचेज के साथ साथ उनको अपने जो बिजनेस का मेन है, यानी कि पार्टियों के कस्टमर के लेजर, वो मेंटेन करना जरूरी हो जाता है। जैसे दोस्तों आपने देखा होगा भी काफ़ी सारे व्यापारी होते हैं, उनके पास इस तरीके से मैनुअल ये लेजर बुक होती है जिसमें डेट है, particulars, debit amount, credit amount या क्लोजिंग बैलेंस, इस तरीके का वो अमाउंट है जो लिखते रहते हैं। और यही चीज़ है जो ये अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर है ये ऑटोमेटिक हमें तैयार करके दे देते हैं। और आज हम बात करने वाले हैं इस तरीके के स्टेटमेंट को हम एक्सेल में किस तरीके से तैयार कर सकते हैं अगर कोई व्यापारी किसी भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में इन्वेस्टमेंट करना नहीं चाहता है तो। क्योंकि दोस्तों ये माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है, ये आपको कहीं ना कहीं किसी भी हार्डवेयर, कंप्यूटर हार्डवेयर की शॉप से आपको ये फ्री में मिल जाता है। जबकि हमें कोई अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर हमें लेना हो तो हमें मिनिमम टेन थाउजेंड से इनकी शुरुआत होती है। तो कोई दस हज़ार रुपये नहीं लगाना चाहता तो हम उसका जो बेसिक मैनुअल लेजर है वो हम इस एक्सेल में भी मेंटेन कर सकते हैं बहुत ही इजीली तरीके से, और ऐसे तरीके से तैयार होगा मानो कि हम किसी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में इसका कोई वर्क कर रहे हैं। कैसे कर रहे हैं दोस्तों, आज हम ये सारी बातें प्रैक्टिकली सीखने वाले हैं। तो दोस्तों यह जैसे कि हमारे पास एक लेजर है, ये मैनुअल लेजर है, इसके अंदर पार्टी ने जितना भी हमें सामान सेल किया है उसका हमने डेबिट किया है, जितनी पेमेंट हमारे पास आई है उसके हमने जमा भी किए हैं। तो ये जो डिफरेंस है ये इसका क्लोजिंग बैलेंस साथ के साथ चलता रहता है। और ये आज हम इसी एक्सेल के फॉर्मेट में हम सीखने वाले हैं भी ऑटोमेटिक है जो क्लोजिंग बैलेंस किस तरीके से आता है, और ये जो डेबिट क्रेडिट का जो ऑप्शन आता है, ये जो बैलेंस है सीआर चल रहा है या डीआर चल रहा है, ये ऑटोमेटिक किस तरीके से आएगा, ये भी आज सारी बातें हम प्रैक्टिकल सीखेंगे। तो दोस्तों इसलिए वीडियो के एंड तक आप हमारे साथ बने रहिए, और साथ के साथ हम इस तरीके की इंडेक्स भी बनाएंगे। तो दोस्तों इंडेक्स भी आपने देखा होगा, जब लेजर के जो शुरुआती जो पेज होते हैं उनमें कुछ इस तरीके की इंडेक्स बनी होती है मैनुअल लेजर में, जहाँ पर अल्फ़ाबेटिक है जो कस्टमर्स के नाम और पार्टियों के नाम लिखे जाते हैं, और उसके बाद उनके आगे यहाँ पर पेज संख्या भी दी जाती है, भाई ये जो लेजर बनाया है हमने इस लेजर के कितने नंबर पेज पर बनाया है। तो दोस्तों पेज आपको जैसे कि हमारे पास ये लेजर है और इस लेजर का जैसे ये वन जीरो एट पेज नंबर हो गया, तो ये जैसे एस से स्टार्ट हो गया स्मार्ट एंटरप्राइजेस, तो ये मैनुअली जो इंडेक्स होती है वहाँ पर इस तरीके से लिखा जाता है। अब जैसे यहाँ पर ये एस कहा गया, तो जैसे हम इसका एस का पेज पलटोगे तो वहाँ पे एस और टी के आप जो एस और टी के नाम से जो जिन पार्टियों के नाम शुरू होते हैं वो आप लिख सकते हो। तो पार्टियों का नाम यहाँ पे और उसका पेज नंबर यहाँ पर लिखा जाता है। और एक्सेल में भी इसी तरीके के हम इंडेक्स तैयार करेंगे, जैसे कि हम एक क्लिक पे जाएंगे तो हम एक क्लिक के साथ ही उस पार्टी के लेजर के स्टेटमेंट पर आ जाएंगे। तो किस तरीके आते हैं दोस्तों, तो दोस्तों ये हमने ऑलरेडी यहाँ पर इसकी फॉर्मेटिंग हमने करके रखी हुई है। तो सबसे पहले हम ये डाटा है जो सारा का सारा डिलीट कर देते हैं, सारा का सारा फॉर्मूला बेस पे हम आपको सिखाएंगे, और इंडेक्स को भी मैं एक बार यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। तो दोस्तों ये फॉर्मेटिंग किस तरीके से होती है, इसके लिए हमने इस चैनल पर जो हमारा एक्सेल सीरीज का पार्ट फर्स्ट वीडियो था उसमें अच्छी तरीके से एक्सप्लेन हमने किया हुआ है। तो इसमें हमने कोई किसी तरह का कोई फॉर्मूला अभी तक नहीं यूज किया, केवल हमने बेसिक नाम लिखे हुए हैं। तो आप इस तरीके का नाम भी आप लिख सकते हो इन कॉलम में।
तो दोस्तों अब जैसे आपके पास एक कस्टमर है हमारे पास, हम इसी को बेस मानते हैं, जैसे कि स्मार्ट एंटरप्राइजेज है, तो हमें जो हमें एक्सेल का लेजर है, तो हम आप देख रहे हो यहाँ पे जो पार्टी का नाम है, तो पार्टी के नाम में हम यहाँ पर स्मार्ट एंटरप्राइजेज का नाम लिख देंगे, स्मार्ट एंटरप्राइजेस, और उसके बाद में इसका एड्रेस हो सकता है, उसके बाद में कॉन्टैक्ट डिटेल। आप चाहो तो इसके साथ और भी डिजाइन कर सकते हो, ईमेल एड्रेस वगैरह प्रॉपरली एड्रेस आप लिख सकते हो। अब उसके बाद में हम देखेंगे भी ये जो अमाउंट है जैसे एक तीन दो हज़ार इक्कीस है, तो सबसे पहले हम यहाँ पर डेट लगाएंगे एक मार्च इक्कीस लिखेंगे, तो आप देख रहे हो एक मार्च दो हज़ार इक्कीस यहाँ पर आ गया है। और हम पर्टिकुलर्स में क्या लिखेंगे, यहाँ पर जो पर्टिकुलर लिखा हुआ है बिल नंबर पचपन चार सौ चौदह, तो हम यहाँ पर भी लिख देंगे इसको बिल नंबर पचपन चार सौ चौदह, यानी कि इस पर्टिकुलर में तो हम यहाँ पर इसकी डिटेल में सारी लिख देंगे। यहाँ पर हमने इसको सेल किया हुआ है और वाउचर नंबर में हम यहाँ पर लिख देंगे पचपन चार सौ चौदह का। और उसके बाद में डेबिट अमाउंट, डेबिट अमाउंट यानी कि बारह हज़ार दो सौ अठानवे रुपये की है, तो हम बारह हज़ार दो सौ अठानवे रुपये यहाँ पर भी लिखेंगे। तो दोस्तों आप देख रहे हो जैसे मैंने बारह हज़ार दो सौ अठानवे रुपये लिखा है, यहाँ पर ये रुपये का जो सिग्नल ये ऑटोमेटिक आ गया है। तो दोस्तों ये ऑटोमेटिक किस तरीके से आया है, हम अगर आपको करेंसी जैसे कि हम यहाँ पर भी कोई भी अमाउंट लिखते हैं तो आप देख रहे हो ये रुपये है जो ऑटोमेटिक इसके साथ में लिखा रहा है। इसको हम किस तरीके से लिख सकते हैं, आप जहाँ पर भी ये करेंसी साथ में लगाना चाहो तो उसको सबसे पहले हम राइट क्लिक करेंगे और उसके बाद में आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा फॉर्मेट सेल का। ये फॉर्मेट सेल, हम फॉर्मेट सेल पर क्लिक करेंगे और जैसे हम फॉर्मेट सेल पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीके की ये फॉर्मेट सेल की विंडो ओपन होएगी और इसमें से हमको सिलेक्ट करना है यहाँ से इस करेंसी को। और जैसे हम करेंसी को सिलेक्ट करेंगे तो उसके बाद में यहाँ पर ऑप्शन आपको मिलेगा सिंबल का। इसमें से हम इस सिंबल को यहाँ से सिलेक्ट करना है। आप इस ड्रॉप डाउन पर क्लिक करोगे तो काफ़ी सारे फॉर्मेट आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो अब लगभग बीच में से जाओगे तो आपको यहाँ पर ये ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसमें काफ़ी सारी लैंग्वेज आप यूज़ कर सकते हो, पंजाबी भी है, गुजराती भी है। तो हमें केवल हिंदी चाहिए तो हम इस हिंदी को यूज़ करेंगे, रुपये हिंदी को, और ओके करेंगे। तो एक ओके करेंगे तो ये मैंने हालांकि सभी को सेलेक्ट करके यहाँ पर लगाया हुआ है, आप सभी इस तरीके को सबको सेलेक्ट करके ये करेंसी सेलेक्ट कर सकते हो। तो मैं इसको डिलीट करता हूँ। अब उसके बाद में जो हमारी सेकंड रो है दो मार्च को, और उसके बाद में तो दोस्तों मैं इस जल्दबाजी फटाफट इसको जितना भी हमारे पास डाटा है इसको एक बार मैं पोस्ट यहाँ पर कर देता हूँ मैं स्पीडली, ताकि हमारा टाइम है इतना बच जाए। और हमारे पास ये केस हमारे पास आई है और इसका जो रिसिप्ट का नंबर हमें मिला है पैंसठ दो सौ तेरह का।
और इसका हम क्रेडिट में लिखेंगे फाइव थाउजेंड। और इस तरीके से जो हमारी टोटल नेक्स्ट है उसको भी हम लिखते जाएंगे। ये भी दो तारीख का है, सेल हमने किया हुआ है पचपन सात सौ अठारह का और अमाउंट है इसकी अट्ठाईस हज़ार छः सौ तिरासी रुपये की। और इस तरीके से पैंसठ हज़ार, इसके बाद फिर हमारे पास एक रिसिप्ट आई है पैंसठ दो सौ इकतालीस, पैंसठ दो सौ इकतालीस है, केस हमारे पास आई है ये, और इसकी भी डेट है दो मार्च की है और जो रिसिप्ट की अमाउंट है वो वन थाउजेंड है। और उसके बाद में तीन मार्च को है और ये भी हमारे पास केस आई है और कैश रिसिप्ट का नंबर भी लिखेंगे पैंसठ चार सौ चौदह और इसकी अमाउंट है वो टेन थाउजेंड है। तो दोस्तों इस तरीके से ये सारा का सारा डाटा हमने यहाँ पर फिलअप कर दिया है और अब हमें निकालना है इसका क्लोजिंग बैलेंस जैसा कि यहाँ पर निकाला हुआ है। तो दोस्तों ये क्लोजिंग बैलेंस किस तरीके से निकला है, अब जैसे कि हमने कस्टमर को सेल किया बारह हज़ार दो सौ अठानवे रुपये का, तो ये ऑप्शन हमें देखने को आप देख रहे हो यहाँ पे मिल रहा है डी आर या सी आर, यानी कि ये जो बारह हज़ार दो सौ अठानवे रुपये ये आपने पैसा लेना है या फिर देना है। तो हमने सेल किया यानी कि ये पैसा हमने कस्टमर के खाते में नाम लिखा है तो ये पैसा हमने लेना है। उसके बाद में फाइव पाँच हज़ार रुपये की पेमेंट हमारे पास आ चुकी है, तो उसके बाद में इसका बैलेंस सात हज़ार दो सौ अट्ठानवे यानी कि बारह हज़ार दो सौ अट्ठानवे से पाँच हज़ार रुपये माइनस हो जाएंगे तो ये सात हज़ार दो सौ अट्ठानवे रुपये का क्लोजिंग बैलेंस शेष रह जाएगा। अब ये पैसा भी हमें लेना है इसलिए हम इसको डी आर यानी कि डेबिट करेंगे। और उसके बाद में फिर हमने अट्ठाईस हज़ार छः सौ तिरासी रुपये का सामान सेल किया है तो अब इसका जो बैलेंस है वो पैंतीस हज़ार नौ सौ इक्यासी हो गया। तो इस तरीके से जो पैसा हमारे पास आता रहेगा वो घटता जाएगा, जो अगर हम और सामान सेल करते जाएंगे तो इसका क्लोजिंग बैलेंस है जो बढ़ता जाएगा। तो अब ये जो क्लोजिंग बैलेंस का फॉर्मूला हम यहाँ पर किस तरीके से लगाएंगे, तो दोस्तों क्लोजिंग बैलेंस का फॉर्मूला जो डेबिट होता है डेबिट में से हमें क्रेडिट माइनस करना होता है। तो इसके लिए हम सिंपल फॉर्मूला यूज़ करेंगे, इक्वल का निशान दबाएंगे यहाँ पर और इक्वल का निशान दबाने के बाद हम इस डेबिट अमाउंट पे क्लिक कर देंगे। या आप डेबिट का जो कॉलम का जो एड्रेस आ रहा है यहाँ पे डी सेवन, तो आप डी सेवन भी लिख सकते हो क्योंकि डी कॉलम है और सेवन नंबर रो संख्या है। तो उसके बाद में माइनस, इसके बाद में इसकी क्रेडिट, तो डी माइनस यानी कि डेबिट माइनस क्रेडिट करेंगे तो यहाँ पर इसका बैलेंस आ जाएगा। अब जो नेक्स्ट इसका जो सेल है यहाँ पर हमें एक थोड़ा सा एक अलग फॉर्मूला यूज करना है। यहाँ पर हम करेंगे इक्वल का निशान, अब उसके बाद में करेंगे इससे पहले का जो बैलेंस आ रहा है वो भी जुड़ना चाहिए, बाद में जो सामान बेचा वो भी जुड़ना चाहिए और जो पेमेंट आई है वो माइनस में होनी चाहिए। तो हम बारह हज़ार दो सौ अट्ठानवे को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, फिर उसके बाद में अगर कोई डेबिट अमाउंट और होती है वो प्लस होनी चाहिए और उसके बाद में माइनस यहाँ पे करेंगे, अगर कोई पेमेंट हमारे पास आती है तो वो माइनस हो जानी चाहिए। इंटर प्रेस करेंगे तो आप देख रहे हो यहाँ पर भी सात हज़ार दो सौ अट्ठानवे रुपये का बैलेंस शेष रह गया है। और इस तरीके से अब यहाँ से इसको खींच के हम नीचे तक यहाँ पर इसको ड्रैग कर देंगे तो अभी आप देख रहे हो इसका जो बैलेंस है वो चौबीस हज़ार नौ सौ इक्यासी रुपये रह गए और यहाँ पर भी आप देख रहे हो ये चौबीस हज़ार नौ सौ इक्यासी रुपये आ गए। अब दोस्तों हम बात करते हैं भी ये जो बैलेंस है ये क्रेडिट बैलेंस है या डेबिट बैलेंस है, जैसा कि आप इसमें देख रहे हो। तो अब ये फॉर्मूला भी हमारे पास ऑटोमेटिक ही आएगा। अब यहाँ पर हम एक कंडीशनल फॉर्मूला को यूज करेंगे। इस फॉर्मूले के आपको थोड़ा सा ध्यान से देखना है। तो इसके लिए हम सबसे पहले बराबर का निशान लगाएंगे इक्वल का, और यहाँ पर टाइप करेंगे इफ, क्योंकि हम यहाँ पर कंडीशन लगा रहे हैं भी इसके अमाउंट में इतना होना चाहिए तो डेबिट होना चाहिए, ये अमाउंट हो तो क्रेडिट होनी चाहिए, यानी कि हम कंडीशन इसको बता रहे हैं। तो बराबर इफ, और हम यहाँ से इसको ब्रैकेट को चालू करेंगे और ब्रैकेट को चालू करने के बाद हम रखेंगे इस क्लोजिंग बैलेंस के सेल को सिलेक्ट करेंगे, यानी कि एफ सेवन को। अब यहाँ पर हम एक फॉर्मूला सेलेक्ट करेंगे बी लेस देन बी, यानी कि लेस देन जीरो। अब इस कॉलम में अगर जीरो आ जाए तो हमें क्या दिखाना चाहिए, हम जीरो करके कोमा यूज करेंगे और उसके बाद में हम यहाँ से डबल कोट स्टार्ट करेंगे और यहाँ पर हम लिखेंगे सी आर, यानी कि जीरो हो जाए तो यहाँ पे क्रेडिट बैलेंस हो जाना चाहिए और वापस इसको डबल कोट में हम बंद कर देंगे। और उसके बाद में अगर जीरो से ज़्यादा की संख्या हो तो क्या आना चाहिए, तो इसको हम डबल कोट में यहाँ पर लिख देंगे डी आर बैलेंस और डबल कोट में वापस इसको बंद कर देंगे और इसको ब्रैकेट भी बंद कर देंगे। तो हमने क्या फॉर्मूला यूज़ किया आप यहाँ पर देख सकते हो। भी हमने ये लिखा है भी अगर एफ सेवन यानी कि क्लोजिंग बैलेंस के अंदर संख्या अगर जीरो हो जाए तो वो क्रेडिट हो जाना चाहिए, अगर जीरो के ऊपर की संख्या रहे जैसे एक भी हो गया तो ये जो बैलेंस है वो डेबिट के अंदर यहाँ पर आ जाना चाहिए। इंटर प्रेस करेंगे तो अब यहाँ पर देख रहे हो ये बैलेंस है जो डेबिट बैलेंस आ गया। और अब इस फॉर्मूले को भी हम यहाँ से ड्रैग कर सकते हैं नीचे तक जहाँ तक हमें चाहिए। तो अभी आप यहाँ पर देख रहे हो इसका जो सभी का जो बैलेंस है वो डेबिट डेबिट बैलेंस ही आ रहा है। तो दोस्तों हम इसको अब एक सिंपल तरीके से समझते हैं। अब इसको एक बार मैं सारा डाटा यहाँ से डिलीट करता हूँ। जैसे डिलीट कर रहा हूँ आप देख रहे हो ये जो क्लोजिंग बैलेंस की अमाउंट है वो जीरो ऑटोमेटिक ही होगी है। अब मान लीजिए जैसे कोई हमारे पास कस्टमर है, उस कस्टमर को हमने दस रुपये का सामान सेल किया है, तो हमने उसके खाते में दस रुपये अमाउंट लिख दी है। तो आप यहाँ पर देख रहे हो अब ये जो दस रुपये की अमाउंट है ये डेबिट में आ गया, यानी कि दस रुपये अभी हम उससे मांग रहे हैं। अब उसके बाद में कस्टमर ने हमें पाँच रुपये दे दिए, तो जैसे हम पाँच करेंगे तो उसका बैलेंस कितना रहना चाहिए, पाँच रुपये। तो अब यहाँ पे देख रहे हो इसका क्लोजिंग बैलेंस अब पाँच रुपये ऑटोमेटिक आ गया है। अब उसके बाद में कस्टमर ने हमें तीन रुपये और दे दिए, तो हम तीन रुपये इसके और क्रेडिट करेंगे यानी कि जमा करेंगे उसके, तो अब इसका बैलेंस रह जाएगा दो रुपये का। तो अब यहाँ पर देख रहे हो ये बैलेंस है जो ऑटोमेटिक कम हो गया। अब उसके बाद में कस्टमर ने हमें तीन रुपये दे दिए और हम तीन रुपये इंटर प्रेस करेंगे, तो अब तीन रुपये से होने से क्या हो गया, अब एक रुपया जो बैलेंस है उसका फालतू आ गया। यहाँ पे देख रहे हो ये माइनस का निशान आपको दिख रहा है और यहाँ पर अब बैलेंस इसका सी आर आ गया। अब सी आर का मतलब अब एक रुपये का जो क्लोजिंग बैलेंस बचा हुआ है वो अब उसको देना है। अब यहाँ तक तो इसके ऊपर वाले कॉलम तक तो था डी आर, क्योंकि ये रकम हमें दो रुपये लेनी थी। अब उसने हमें दो रुपये देने के बजाय तीन रुपये दे दिए तो एक रुपया उसका फालतू आ गया। अब एक रुपये फालतू आ गया तो उस कंप्यूटर ये एक्सेल ये समझेगा भी अब ये एक रुपया उसका सी आर यानी कि उसका क्रेडिट हो गया, उसका जमा हो गया। अब एक रुपये का भुगतान अब आपको उसको करना पड़ेगा। तो इस तरीके से दोस्तों ये क्लोजिंग बैलेंस का हम फॉर्मूला यूज करते हैं और ये कंडीशनल फॉर्मेट के साथ हम इसको डेबिट और क्रेडिट को भी तय कर सकते हैं भी ये डेबिट रहना चाहिए या क्रेडिट रहना चाहिए। तो दोस्तों ये तो था हम एक्सेल के अंदर इस डाटा को क्लोजिंग बैलेंस में फॉर्मूला और डेबिट क्रेडिट का फॉर्मूला। अब उसके बाद में हमें इंडेक्स भी तैयार करनी होती है, जैसे कि ये इंडेक्स है। अब दोस्तों हमारे कोई बिजनेस के अंदर कोई एक का खाता तो होगा नहीं, काफ़ी सारे मतलब सैकड़ों में खाते होते हैं हमारे पास, तो इसलिए हमने इस का नाम भी हम चेंज कर देंगे स्मार्ट इंटरप्राइजेज। और उसके बाद में हम यहाँ पर सीट यहाँ पर जो लिखा हुआ है इसमें आपने इंडेक्स बना रखी है। अब इंडेक्स में जैसे जैसे आपके पास लेजर आते रहेंगे वैसे वैसे आप इनके इंडेक्स में नाम लिखते जाओगे, दो तीन चार पाँच इस तरीके से। अब जैसे अभी तक हमारे पास एक ही लेजर है, हम एक लेजर और बना लेते हैं। अगर आपको और लेजर चाहिए तो अभी आपको कुछ नहीं करना, सिंपल आपको इसको कॉपी कर लेना है, सभी को ही कॉपी करना है। यहाँ से कॉपी पे कमांड लगाओगे और उसके बाद में सीट अलग पे आओगे और इसको कंट्रोल we के साथ पेस्ट कर दोगे। अब अगर आपके पास कोई अलग खाता आ गया, जैसे मान लीजिए कि एबीसी ट्रेडिंग का खाता आपके पास आ गया, तो आप एबीसी ट्रेडिंग का, अब उसके बाद में अगर इसका जो डाटा है पुराने वाला डाटा, इसको आप यहाँ से डिलीट कर सकते हो, उनका जो रिसिप्ट नंबर है, डेट है, इनके अमाउंट आप डिलीट कर सकते हो। आपको फॉर्मूले डिलीट नहीं करने, फॉर्मूले आपके सेम वही काम आ जाएंगे। अब उसके बाद में जैसे सेम वही चीज़ हमने बीस रुपये उसके पेमेंट डेबिट करी है, दस रुपये उसके क्रेडिट हो गए, दस रुपये फिर क्रेडिट हो गए, क्लोजिंग हो जाएगा। फिर उसके बीस रुपये फिर हमने इसको सामान सेल किया तो बीस रुपये डेबिट है, पाँच रुपये उसके फिर क्रेडिट है। तो इस तरीके से आपका जो फॉर्मूला वो कंटिन्यू चलता रहेगा, डेबिट और क्रेडिट भी आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। आपको केवल यहाँ से कॉपी करना है और उसका जो यहाँ तक का जो हमने मैनुअली डाटा हाथ से जो लिखा था वही आपको डिलीट करना है, बाकी फॉर्मूले आपको डिलीट करने की ज़रूरत नहीं है। और इस सीट को भी हम यहाँ से रीनेम कर देंगे, डबल क्लिक करेंगे या फिर राइट क्लिक करेंगे इस पर तो ऑप्शन मिलेगा आपको यहाँ पर रीनेम का। आप रीनेम भी कर सकते हो या फिर इस सीट पे आके आप डबल क्लिक करोगे तो भी यहाँ से आप चेंज कर सकते हो, जैसे मैंने चेंज कर दिया एबीसी ट्रेडिंग का। तो दोस्तों अब हम यहाँ पर एक सीट टू, इसको भी हम नाम चेंज कर देंगे, इसका इसका नाम हम रख देंगे इंडेक्स, यानी कि ये हमारी सारणी होगी स्टार्टिंग पे। अब हमें दोस्तों क्या करना है, अब ये जो सीट है, अब इस सीट पे हम एक लिंक यहाँ पर जोड़ देंगे। हम एक क्लिक करें तो हम स्मार्ट इंटरप्राइजेस के लेजर पर ऑटोमेटिकली पहुंच जाएं। लिंक क्या दोस्तों हम किस तरीके से करेंगे, सबसे पहले आपको यहाँ पर क्लिक करना है और राइट क्लिक करना है। तो राइट क्लिक करोगे तो बिल्कुल आपको एंड में एक ऑप्शन दिखाई देगा हाइपर लिंक का। अगर आप माइक्रोसॉफ्ट 2010 को यूज़ करेंगे तो हाइपर लिंक आपको देखने को मिलेगा। अगर इसके ऊपर का वर्जन आपके पास है तो यहाँ पर केवल लिंक लिखा आएगा। तो दोनों का मतलब सेम ही है, कोई दिक्कत नहीं है।
राइट क्लिक करेंगे, हाइपर लिंक पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में इस तरीके की विंडो आपके सामने ओपन होएगी। तो इसमें से आपको ये सिलेक्ट करना है प्लेस इन दिस डॉक्यूमेंट, यानी कि हमारी जो इसी डॉक्यूमेंट में इसी को ही हमने लिंक करना है, किसी बाहर की फाइल को लिंक नहीं करना। तो हम इस पर क्लिक करेंगे, तो हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने जो सीट्स है स्मार्ट इंटरप्राइजेज और एबीसी ट्रेडिंग की वो आ जाएगी। तो हमने अभी स्मार्ट पहले लेजर को स्मार्ट इंटरप्राइजेज को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और ओके करेंगे। इस तरीके से हम इसको भी सेकंड को भी लिंक करेंगे और इसको एबीसी से लिंक करा देंगे, ओके करेंगे। तो दोस्तों अब इसका बेनिफिट हमें क्या मिलेगा। अब मान लीजिए आपके पास इंडेक्स आ गया, पहले पेज पर हो और आपको एबीसी ट्रेडिंग खाते के ऊपर वहाँ पे जाना है, तो आप जैसे एबीसी ट्रेडिंग पे आओगे, इस पर क्लिक करोगे तो डायरेक्ट आप सीधा एबीसी ट्रेडिंग के खाते पर पहुंच जाओगे। और इस तरह से आप इंडेक्स पर आओगे, स्मार्ट इंटरप्राइजेस के लेजर पे आपको जाना है तो आप स्मार्ट इंटरप्राइजेस लेजर पे जाके यहाँ पर क्लिक करोगे तो आप ऑटोमेटिक स्मार्ट इंटरप्राइजेस के लेजर पर सीधे ही पहुंच जाओगे। यानी कि अब आपको यहाँ से अलग अलग सीटें सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं है, आप इंडेक्स में से देख के भी डायरेक्टली एक ही क्लिक के साथ उस लेजर पर पहुंच जाओगे। तो दोस्तों अब यहाँ पर हमें एक बटन और ऐड करना है ताकि हम अगर इस सीट पे हो तो हम इंडेक्स के सीट पर भी एक क्लिक के साथ जा सकें। तो दोस्तों अब जैसे कि हमारे फर्स्ट शीट पे हम लगाते हैं, यही लगा लेंगे। और अगर दोस्तों इसको थोड़ा सा हम अट्रैक्टिव बनाना चाहिए तो इसको थोड़ा सा हम डिजाइन में थोड़ा सा बना लेंगे, इसको इसको मर्ज एंड सेंटर कर देंगे। और उसके बाद में इंसर्ट पे जाएंगे और शेप का यूज़ करेंगे और इस तरीके के हम शेप, आप कोई भी शेप यूज़ कर सकते हो, जैसा कि मैंने इस तरीके की यह शेप यूज़ कर ली। और इस शेप को हम थोड़ा सा अट्रैक्टिव बना देंगे। अट्रैक्टिव बनाएंगे दोस्तों आपको यूँ लगेगा जैसा कि आपको जैसे सॉफ्टवेयर के अंदर जो बटन बना होता है इस तरीके का एक बटन सा आपको नज़र आ जाएगा। अब हम इसके ऊपर नाम लिख देंगे, फॉर्मेट पे जाएंगे, टेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पर हम नाम लिख देंगे इंडेक्स का, ठीक है। और इंडेक्स को हम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और वापस होम पर जाएंगे तो इसको हम सेंटर में कर देंगे यहाँ से, और इसका फॉन्ट का साइज थोड़ा सा बढ़ा भी सकते हैं। तो ये हमने इंडेक्स लिख दिया। अब इस इंडेक्स पर भी हम लिंक लगाएंगे भी, एक क्लिक इस पर क्लिक करें तो डायरेक्ट हम इस पेज पर आ जाएं। तो इस पे हमें करना क्या पड़ेगा, सेम वही ऑप्शन, राइट क्लिक करेंगे और इसके ऊपर हमने किया है राइट क्लिक और इस पे जाएंगे हाइपर लिंक पे, और हाइपर लिंक पे जाने के बाद अब हम जाएंगे इंडेक्स को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे क्योंकि इंडेक्स को यहाँ से लिंक करना है। ओके, अब जैसे इस पर हम लेके जाएंगे तो आप देख रहे हो ये हाथ का निशान सा ऑटोमेटिक ही बन जाएगा। अब यहाँ पर इस पर हम क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट सीधा इस इंडेक्स के फॉर्मेट पे आ जाओगे। अगर आप इसी तरीके हम यहाँ से इसको अगर कॉपी करोगे आप और सीट टू पे ले जाके अगर इसको आप पेस्ट करोगे तो अब यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो भी आप इंडेक्स पे चले जाओगे, क्योंकि हमने इसको फॉर्मेट को यहाँ से कॉपी कर रखा है तो और लिंक के साथ अटैच किया हुआ है। सिर्फ ओनली हाइपर लिंक पे ही सॉरी ये होएगा, लिंक भी होएगा, आप हाइपर लिंक भी हो सकता है या ओनली आपके पास लिंक शब्द भी लिखा आ सकता है, दोनों का सेम ही मतलब है।
इंडेक्स पे जाएंगे तो इस पर आ जाएंगे और हम एबीसी पे यहाँ से इस पर अगर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट हम एबीसी ट्रेडिंग कंपनी के लेजर पर पहुंच जाएंगे। तो दोस्तों इस तरीके से आप सीट पे आगे से आगे सीट कलेक्ट करके आप अपने जितने लेजर आप अपने मैनुअली रिकॉर्ड्स मेंटेन करते हो तो सभी का रिकॉर्ड आप यहाँ से मैनेज कर सकते हो, जैसा कि आप अभी तक इस टाइप के मैनुअल लेजर में मेंटेन करते आ रहे हो। तो दोस्तों आज की अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो, नॉलेजेबल लगी हो, वीडियो से अगर कुछ सीखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देना। और अभी तक दोस्तों इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना, क्योंकि हम आगे भी आपके लिए इसी तरह का जो वीडियो है और भी अपलोड करते रहेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।